हेलो फ्रेंड तो आज हम बनाने वाले हैं ब्रेट क्रम लॉलिपॉप जो की ब्रेट से बने हैं और ये बच्छों को बहुत ही पसंद आएंगे तो आप इसे जरूर ट्राइ करिए सुचलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें लेना है ब्राउन ब्रेट यहां मैंने छे ब्राउन ब्रेट लिये हैं जिसमें की 10 लॉलिपॉप आप इसली बना सकते हैं सबसे पहले आपको इसे स्मॉल फेल करकर मिक्सर बॉट में गॉराइंड कर लेना है यह देखे यह ग्राइंड हो चुका है और आप इसे एक बोल में खाली कर सकते हैं जिस बोल में भी आप बनाना चाहते हैं हमने लिया है और अब इसे शीक कर लेजी अजली का मिलमेड यहां पर या और आपके पास नहीं है तो आप यह इसके भी कर सकते हैं देन हमने लिया है essence half spoon essence and half spoon sugar अगर जिनोंने milk made नहीं लिया है तो थोड़ा ज़्यादा शुगर इसमें डाले देन हमें इसमें डालना है चोकलेट सिरप और हमें इसका एक डो बनाना है जैसे कि हम गुलाब जामून के लिए डो बनाते हैं उस तरी की का डो बनाना है और हमें बानी ये पआनी आडप करना है इसे लिये हमें इसमें सर्फ चोकलेट सिरप डाल कर हिं इसका एक डो बनाना है झाल हम जैसे गुलाब जामून के लिए बादो चाहीं चाहुट इए वैसा ही र Especially into the Lollipop Assim का देना है। स्मॉल स्मॉल करके आस तरी के से बना सकते हैं इसके ब डाग चौकलेट को मेल्ड कर सकते हैं यह देखिए डाग चौकलेट के पीसे सकरकर आपको इस परतन में डालना है और इसमें थोड़ा सा बटर भी डालना है जिससे कि वो जल्दी से मेल्ड हो जाएगा यहां मैंने लगबग दिये चमच बटर लिया है यह देखिए अभी चुका है और यह हमने लिया है स्टिक्स जो हम लॉलीपॉप में डालने वाले हैं पहले आप थोड़ा सा चॉकलेट में डिप कर लीजिए देन जो राउंड शेप्स हमने किये हैं उसमें पोप करके इस तरीके से लॉलीपॉप का शेप देंगे अभी हमें इसे एकटने के लि चुकी है अभी जो हमने चॉकलेट सिरफ बनाया था उसमें हम इसे इस तरीके से डिप करेंगे और हमारे पास जो भी स्प्रेंकलर से हम उस पे ऐसे स्प्रेंकल कर देंगे उसे थोड़ा डेकोरेट कर देंगे जो कि बच्चों को बहुत पसंद आएगा यह देखिए डिफ के लिए अभी आप इसे बच्चों को दे सकते हैं So thank you friends, thank you for watching this video. If you like this video, please like, comment, share and subscribe my channel. Thank you everyone.